नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी guru amit gupta के इस पहले पेड वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का यह पहला पेड वीडियो मैंने लाया है reasoning के अंतर्गत calendar पर, और मैंने एक पेड वीडियो, वीडियो चलाया है यूपी पुलिस के लिए स्पेशली, और यूपी पुलिस के विगत परीक्षा में पूछे गए सारे प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करेंगे। और इसके साथ साथ पर प्रश्न अगर कम पड़ते हैं तो हम लोग रेलवे की परीक्षाओं में पूछे गए, एसएससी की परीक्षाओं में भी पूछे गए प्रश्नों को अपनी प्रैक्टिस के रूप में जरूर शामिल करेंगे। और लेकिन ये कोर्स जो है स्पेशली यूपी पुलिस के लिए ही लॉन्च किया जा रहा है। भले ही अभी यूपी पुलिस के फॉर्म नहीं आया, लेकिन हम यूपी पुलिस के फॉर्म आने का इंतजार करेंगे, तब तक बहुत देर हो जाएगी, क्योंकि फॉर्म आने के बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा परीक्षा होने में। इसलिए अभी से जो तैयारी में जुड़ेगा वही सफलता को प्राप्त कर सकता है। जब वैकेंसी आने का इंतजार करेंगे, फॉर्म भरने का इंतजार करेंगे, उसके बाद परीक्षा के डेट का इंतजार करेंगे, तब तैयारी करेंगे, तब तक आप बहुत पीछे हो जाएंगे। इसलिए अभी से तैयारी में जुड़ जाइए। और ये पहला वीडियो है calendar का, और इस पेड वीडियो के सीरीज में हम लोग reasoning के सभी चैप्टर को क्रमबद्ध रूप से चैप्टर वाइज सिलसिलेवार तरीके से, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आने पाए, इस तरीके से हम लोग कोर्स को पूरा करेंगे। और कम से कम तीन महीने और कम से कम सौ घंटे से ज़्यादा का वीडियो होगा। इससे ज़्यादा भी हो सकता है, क्यों कम तो होगा ही नहीं, ज़्यादा हो सकता है, लेकिन परीक्षा की तिथियों के हिसाब से हम लोग एडजस्टमेंट करते रहेंगे। तो सबसे पहला ये वीडियो मैंने इसको फ्री रखा है ताकि आपको पता चल पाए कि अगर आप पेड कोर्स लेते हैं तो आपको किस स्तर का, किस क्वालिटी का वीडियो आपको मिलेगा। तो इसके बारे में मैं लास्ट में और भी डिटेल में बताऊंगा कि आप कैसे कोर्स को प्राप्त कर सकते हैं। आज ये पहला वीडियो है और इस कोर्स को ज्वाइन भी कर लिया, और इस कोर्स को ज्वाइन करने वाले पहले छात्र हैं मोहम्मद कलीम। उनको मैं अपने तहे दिल से धन्यवाद करता हूं, क्योंकि उन्होंने हमारे कोर्स के ऊपर विश्वास किया और हमें ज्वाइन किया। तो सप्ताह में दिन ज्ञात करना है और इसे हम लोग हल करेंगे आज ट्रिक से। और ऐसे प्रश्नों को पाँच सेकंड से ज़्यादा समय नहीं लेना है हम लोग परीक्षा में हल करते समय। तो ज़्यादा बात न करते हुए हम लोग डायरेक्ट चलते हैं calendar का ये एकदम शुरुआत। calendar में एकदम सिलसिलेवार चलेंगे, calendar ही नहीं नहीं जितने भी reasoning चैप्टर है उसमें एकदम हम लोग सिलसिलेवार चलेंगे पेड कोर्स में। एकदम जैसे calendar स्टार्ट किए तो सबसे पहले सप्ताह में दिन ज्ञात करना, फिर उसके बाद एक माह में दिन ज्ञात करना, फिर कुछ माह में दिन ज्ञात करना, लीप वर्ष क्या होता है, फिर उसके बाद एक माह में, कुछ माह में, एक वर्ष में, फिर कुछ वर्ष में, फिर कई वर्षों में, और भी कौन सा calendar रिपीट होता है, इस तरह के से जितने विविध प्रश्न होते हैं सबको हम लोग सॉल्व करेंगे और विगत परीक्षाओं के प्रश्नों को देखेंगे और इसके साथ साथ रेलवे और एसएससी में पूछे गए प्रश्नों को भी सॉल्व करेंगे। लेकिन हमारा लक्ष्य रहेगा यूपी पुलिस की परीक्षा। बात हम लोग यूपी पुलिस की करेंगे, भले ही हम लोग किसी परीक्षा के प्रश्नों को अपनी सेहत के लिए सॉल्व कर लें। तो देखिए ये calendar है, सप्ताह में दिन ज्ञात करना है।
तो देखिए, इसके लिए हमें थोड़ी सी बातों का ध्यान रखना होगा सप्ताह में दिन ज्ञात करते समय कि एक शब्दावली होती है जिसके चलते छात्रों के आंसर गलत होते हैं। देखिए, बस आपको ये याद रखना कि के बाद जो ही लिखा रहे, के बाद जो ही लिखा रहेगा, के बाद के बाद लिखा रहेगा तो आपको क्या करना है, एक ज्यादा जोड़ देना है। आगे हम बताएंगे कैसे। और इसके अलावा बस आपको के बाद शब्द रटना है, के बाद रहेगा तभी एक ज्यादा होगा, और बाकी कुछ भी लिखे से बाद, से पहले, के पहले, कुछ भी लिखे के बाद के अलावा तो उतना का उतना ही हम लोग करते हैं। कैसे, तो इसको हम लोग आगे अच्छी तरह से समझते हैं। और ये देखिए, इतना जितना भी हम लोग कोर्स करा रहे हैं इन सबका पीडीएफ भी आपको समय समय पर मिलता रहेगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। और इस कोर्स को खत्म करने के बाद आपको प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा और उस प्रैक्टिस सेट को भी हम वीडियो के माध्यम से हल करके आपके सामने देंगे ताकि आपको उन प्रैक्टिस सेट से जिस भी प्रश्न को हल करने में दिक्कत हुई हो उसका वीडियो आप देख लीजिए। केवल उसी वीडियो को देखिए जिसको, जिस प्रश्न को आपको हल करने में दिक्कत हुई, ताकि आपका अमूल्य समय जो है वो नुकसान ना हो। तो देखिए, जैसे मैं आप समझाने के लिए परीक्षा में इस तरीके से तो नहीं पूछा गया है, लेकिन समझाने के लिए बता रहा हूं कि के बाद का क्या मतलब होता है। देखिए, जैसे अगर लिखा रहेगा 15 अक्टूबर के चार दिन बाद, 15 अक्टूबर के चार दिन बाद का मतलब चार दिन के बाद पांचवा दिन। जैसे कोई कहे कि जाओ दो दिन के बाद आना, तो ये नहीं कि आप दूसरे ही दिन पहुंच जाएंगे। दो दिन के बाद का मतलब तीसरे दिन पहुंचेंगे, चार दिन के बाद का मतलब पांचवें दिन पहुंचेंगे। तो उसी तरह से 15 अक्टूबर के चार दिन बाद कौन सी तिथि होगी, 15 अक्टूबर के चार दिन के बाद। तो देखिए यहाँ पे 15 अक्टूबर के केवल चार दिन नहीं जोड़ेंगे, चार दिन तो लिखा ही है, उसमें एक दिन एक्स्ट्रा कर देंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिखा है चार दिन बाद, यानी चार दिन के बाद। तो पंद्रह चार उन्नीस और एक दिन अपने तरफ से एक्स्ट्रा बढ़ाना है और कर देना है बीस, यानी हमारा आंसर होगा बीस अक्टूबर। कहीं भी आपको दिक्कत हो गई हो, होगी अगर, तो आपको एक व्हाट्सएप नंबर उपलब्ध जो कराया गया उस पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं किसी भी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए। देखिए, अगर जैसे पूछा जाए, वैसे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, मंगलवार के तीन दिन के बाद, तीन दिन के बाद, तो के बाद लिखा है तो मंगलवार के तीन दिन बाद नहीं, बल्कि मंगलवार के चौथे दिन हम पता करेंगे। यानी हमें क्या करना पड़ेगा, मंगलवार के तीन दिन बाद तो तीन तो हम लोग जोड़ेंगे ही, और एक अपने मन से ट्रिक के हिसाब से, के बाद के हिसाब से उसमें यानी कि तीन और एक चार दिन जोड़ देंगे। तो मंगलवार में तीन दिन जोड़ेंगे तो बुधवार, बृहस्पति और शुक्रवार, और एक दिन एक्स्ट्रा कर देंगे तो हो जाएगा शनिवार। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। जैसे अगर कहा जाए अब पंद्रह अक्टूबर के चार दिन पहले, तो पंद्रह अक्टूबर के चार दिन पहले कह रहा है तो बस चार ही दिन पहले, उसमें अब एक्स्ट्रा नहीं करना, बस के बाद में एक्स्ट्रा करना है, याद रखिएगा। तो पंद्रह अक्टूबर में के चार दिन पहले तो बस पंद्रह में से चार निकालेंगे, ग्यारह आएगा, ग्यारह अक्टूबर हमारा आंसर हो जाएगा। इसमें आपको एक्स्ट्रा नहीं घटाना है, बस केवल के बाद में घटाना है और कभी नहीं घटाना है।
जैसे मंगलवार से तीन दिन पहले, तो तीन दिन पहले कहा है तो ये नहीं कि तीन दिन पहले तो तीन और एक चार दिन पहले कर दिया, ऐसा नहीं करना है। केवल के बाद में ही उतना ज्यादा, एक ज्यादा करना और कभी नहीं ज्यादा करना। जैसे मंगलवार के तीन दिन पहले तो मंगलवार में से तीन दिन घटाएंगे, ये नहीं कि चार दिन घटाएंगे। तो मंगलवार में तीन दिन घटाएंगे तो मंगलवार से एक दिन पहले सोमवार, रविवार और शनिवार हमारा आंसर आ जाएगा। यानी बाकी में जितना कहे उतना ही करना है। अब हम लोग देखते हैं आज ट्रिक के माध्यम से सप्ताह में दिन ज्ञात करने वाले प्रश्नों को कैसे हल करना चाहिए। बहुत आराम से देखेंगे ताकि किसी स्तर के छात्र को, जो मीडियम लेवल का छात्र, उसे भी समझ में आ जाए, जो एकदम फ्रेशर है, नया छात्र है, जो पहली बार यूपी पुलिस का फॉर्म डाल रहा है, अठारह साल का हुआ, अगर वो भी उस इस वीडियो को देखे तो उसे भी समझ में आ जाए। और जो लोग पिछले साल यूपी पुलिस की परीक्षा में असफल रहे हैं थोड़े नंबरों से, तो वो इस बार असफल ना हो। तो देखिए, इसमें सबसे पहले यह देखिए, एक हम लोग चौकोर बना लेते हैं, एक हम लोग चौकोर बना लेते हैं। परीक्षा में चौकोर बना लेंगे तो इसका मतलब ये हो जाएगा, आप अपने समझने के लिए, कि ये हम लोगों ने आज बना दिया है। चौकोर बनाने का मतलब ही हो जाएगा कि ये आपने क्या बना दिया है, आज बना दिया है। परीक्षा में लिखिएगा मत चौकोर के भीतर आज, बस आपने ऐसे चौकोर बना दिया तो इसका मतलब आपने आज को दर्शा दिया, यानी वर्तमान है आज। देखिए ये वर्तमान है आज, वर्तमान में आज हम लोग खड़े हैं। जैसे आज का दिन है रविवार, तो आज रविवार है, आज के दिन हम लोग खड़े हैं। आज से पहले की बात और आज से बाद की बात हम लोग कर सकते हैं। आज से 50 साल पहले और 50 साल बाद की बात हम लोग कर सकते हैं, लेकिन वास्तव में तो हम लोग आज संडे ही के दिन में जिंदा हैं, जीवित हैं। तो उसी तरह से कोई भी बात करना है तो आज से ही हमें शुरुआत करना पड़ेगा। सबसे पहले आज का निर्धारण करना पड़ेगा। और आज, जैसे आज का दिन रविवार है, तो रविवार से ठीक पहले कौन सा दिन रहा होगा, जो बीता हुआ कल है तो वो शनिवार रहा होगा। आज के बाद कौन सा दिन होगा, तो ये रविवार है तो आज क्या हो जाएगा, सोमवार हो जाएगा। तो जो आज से पीछे रहेगा उसे हम लोग कहते हैं कल, और आज के बाद भी जो आता है उसको भी हम लोग कहते हैं कल। लेकिन अंतर है, इसको हम लोग कहते हैं बीता कल, बीता हुआ कल, और इसको कहते हैं आने वाला कल। आने वाला कल जाने वाला है, आने वाला। तो ये आने वाला कल हो गया, और आज से पीछे जाएंगे तो बीता हुआ कल हो गया। आज से और एक कदम पीछे जाएंगे तो ये हो जाएगा, इसको हम लोग कहते हैं ठेठ भाषा में परसों। परसों कौन सा परसों, तो कह सकते हैं बीता हुआ परसों। इधर भी परसों एक आता है परसों, लेकिन कौन सा परसों, आने वाला परसों।
दो होगा, यानी आने वाला और एक बीता वाला। बीता हुआ कल, बीता हुआ परसों, आने वाला कल, आने वाला परसों। और इसके बाद भी होता है तरसों सरसों, तो लेकिन तरसों सरसों वाले प्रश्न परीक्षा में नहीं आएंगे। ये कहा जा सकता है कि आज से कल परसों और आज से तीसरा दिन ये हो जाएगा, आज से चौथा दिन ये हो जाएगा, और आने वाले कल परसों और आने वाला तीसरा दिन कहा जा सकता है, चौथा दिन कहा जा सकता है, पांचवा दिन कहा जा सकता है। तो इस तरीके से होगा। सबसे पहले परीक्षा में आपको आज बना लेना होगा चौकोर, जिससे हम लोग पीछे और आगे जा सकें, भूतकाल में और वर्तमान काल, भविष्य काल में जा सके। अब याद रखिएगा, ऐसे प्रश्नों में था का और होगा का, होगा या है का विशेष महत्व होता है। यानी प्रश्न की जो लाइन पढ़िएगा तो सबसे लास्ट में देखिएगा कि था लिखा है कि होगा लिखा है। अगर था लिखा है तो आज से आपको किधर जाना है, आज से आपको पीछे जाना है, इधर जाना है। याद रखिएगा, था लिखा है तो आज से पीछे जाना है और होगा लिखा है तो आज से आपको आगे जाना है। इस बात का आपको ध्यान रखना होगा, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। अब देखिए, अब कहीं से भी, कहीं से भी अगर हम लोग बाएं जाएं तो करना होगा माइनस, और कहीं से भी दाएं जाएं तो हमको करना होगा प्लस। इसका मतलब ये मैं नहीं कह रहा हूं कि आज से इधर जाएंगे तो माइनस और आज से इधर जाएंगे तो प्लस, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं। याद रखिए, कहीं से भी बाएं जाएंगे तो माइनस, कहीं से भी दाएं जाएंगे तो प्लस होगा। कहने का मतलब ये है, अगर मान लीजिए यहां पर अगर सोमवार है, तीसरे दिन यहां पर सोमवार है, तो सोमवार सब इधर आएंगे आगे तो यहां पर मंगलवार होगा, यानी प्लस में जा रहे हैं, और आगे जाएंगे तो बुधवार यानी फिर प्लस में चले गए। और यहीं से हम लोग अगर पीछे जाएंगे तो सोमवार से पहले यहाँ पे क्या रहा होगा, रविवार होगा, तो यहां से भी हम लोग पीछे जाएंगे तो रविवार का मतलब सोमवार से एक दिन पहले। या मान लीजिए यहां पर रहा होगा अगर मंगलवार, तो यहां से हम लोग आगे बढ़ेंगे तो यहां पर आएगा बुधवार, यानी मंगलवार से बुधवार जाने का मतलब एक दिन बढ़ना, और मंगलवार से पीछे जाने का मतलब एक दिन घटना, यानी यहां पर सोमवार आ जाएगा। यानी कहने का मतलब बस इतना समझ लीजिए, कहीं से भी बाएं जाएंगे तो माइनस होगा, कहीं से भी दाएं जाएंगे तो प्लस होगा। और था और होगा पर विशेष ध्यान दीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं डायरेक्ट प्रश्न को हिट करते हैं, और ऐसे प्रश्नों को हिट करते हैं जो यूपी पुलिस की परीक्षा में पूछे जा चुके हैं 2020 तक के। तो देखिए, ऐसा प्रश्न जो ही देखिएगा सप्ताह वाला है तो परीक्षा में रफ पे आपको सिर्फ ऐसे एक चौकोर बना लेना, लिखना कुछ नहीं, बस चौकोर बना लेना है। यानी आप दिमाग में रखिएगा ये किसका परिचायक है, लिखने की जरूरत नहीं, मैं समझाने के लिए बता रहा हूं, यह आज का परिचायक है, यानी वहां यहां पर हम लोग जहां पर जिंदा हैं, जीवित हैं। और याद रखिए बार बार आपको यहीं पे आ जाना है, क्योंकि आप बात कर सकते हैं कि मैं दो दिन, तीन दिन, बीस दिन पहले वहां था, दिल्ली था, और कल कलकत्ता जाऊंगा। जैसे मैं कहूं आज रविवार है, मैं कहूं कि आज से 20 दिन पहले मैं दिल्ली में था और फिर मैं कहूं कि कलकत्ता, कल मैं कलकत्ता जाऊंगा, तो ये जो बीसवां दिन है इधर कहीं होगा, तो इसके वाले कल मैं कलकत्ता जाऊंगा ये नहीं बात हो रही है। 20 दिन पहले मैं कलकत्ता था और कल मैं दिल्ली जाऊंगा, तो यहां 20 दिन के अगले वाले दिन दिल्ली नहीं जाऊंगा, यहां आज मैं जिंदा हूं यहां वाले कल, यानी कि आज रविवार तो सोमवार को मैं दिल्ली जाऊंगा। इस बात को हम लोग प्रश्न के माध्यम से समझते हैं। देखिए लिखा है अगर कल के पहले का दिन रविवार था, तो सबसे पहले था पर ध्यान ले जाना है। ये लिखा है था, था का मतलब आज से हम लोगों को पीछे जाना है। क्या कह रहा है, कल के पहले का दिन, तो ये हो गया कल, और कल के पहले का ये दिन हो गया। क्या था, तो रविवार था, इसी को कह रहा है रविवार। तो परीक्षा में आप सिर्फ रवि लिखिएगा, पूरा लिखने की जरूरत नहीं, समय लग जाता है दो सेकेंड। तो कल से पहले का दिन रविवार था, तो आने वाले कल के बाद, तो इसको मत समझिएगा, कुछ लोग क्या करते हैं छात्र रविवार तो कल के बाद यानी इसी के बाद वाला ये वाला दिन बता देते हैं। हमेशा यहां आ जाना, क्योंकि यहां पर तो कोई है ही नहीं। हम लोग बात कर रहे हैं कि कल से पहले का दिन रविवार था, वापस फिर हम लोग यहीं आज पे आ गए, फिर बात करेंगे कहीं आगे का, फिर हम लोग वापस आज पे आ जाएंगे, पीछे का बात करेंगे फिर आ जाएंगे वापस अगले लाइन में आज पे। हमेशा आज में जीवित रहना है, यहां पे रहना है, कहीं की बात करिए आ जाना है वापस आज पे। तो जैसे कल के पहले का दिन रविवार था, था के चलते हम लोग इधर गए हैं, तो आने वाले कल, तो आने वाला कल हमेशा इधर होगा, आने वाला कल लिखना नहीं है कल, बस समझ लीजिए, गोला बना के छोड़ दीजिए। आने वाले कल के बाद, ये मत सोचिएगा के बाद लिखा तो एक और इसमें बढ़ा दीजिए, आने वाले कल के बाद, कल के बाद यानी कल के बाद, ये एक्स्ट्रा तो बढ़ा ही रहे हम लोग ये वाला दिन, कल के बाद कौन सा दिन होगा यही पूछा जा रहा है, तो आप टिक कर लीजिएगा, यानी यही दिन पूछा जा रहा है कौन सा है। तो आप मैंने बताया था कहीं से भी दाएं आएंगे तो प्लस, कहीं से भी बाएं जाएंगे तो माइनस। तो रविवार से हम लोगों को कहां पहुंचना है, यहां तक पहुंचना है, यानी कि दाएं साइड में पहुंचना है, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो रविवार के बाद सोमवार, मंगलवार, यानी आज का दिन हमें पता चलेगा क्या है, मंगलवार, वैसे लिखने की जरूरत नहीं है। मंगलवार के बाद बुधवार, और यहां पर आ जाएगा आपका बृहस्पतिवार। बृहस्पतिवार या गुरुवार लिखा रहता है, एक ही बात हुआ। तो ये परीक्षा में आप प्रप यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है, जो ही बृहस्पतिवार आ जाए, गुरुवार आ जाए, तुरंत विकल्प में चेक करिए, लिखिए मत कि यहाँ पे बृहस्पतिवार आ गया है, तुरंत विकल्प में चेक करिए गुरुवार या बृहस्पतिवार किसमें, बी में, तो बी को आप टिक कर दीजिए। ऑनलाइन परीक्षा है तो, वैसे यूपी पुलिस की परीक्षा ऑफलाइन होगी तो आप बी को टिक कर दीजिएगा, काला कर दीजिएगा, जो कर दीजिएगा। देखिए गुरुवार आंसर है। अगला प्रश्न, अब धीरे धीरे हम लोग स्पीड बढ़ाएंगे, तुरंत आपको आज बना लेना है।
आज बनाने के बाद यदि बीता हुआ, लिख दिया स्पष्ट, बीता हुआ तो अब कुछ सोचना नहीं है, यानी इधर ही जाना है। शनिवार था भी लिख दिया है और बीता हुआ लिख दिया तो कोई कोई दिक्कत ही नहीं, दोनों तरफ़ से क्लियर कर दिया, यानी कि आज से हमें पीछे जाना है। ये क्या है? आज है, लिखने की ज़रूरत नहीं है। बीता हुआ परसों, यानी ये कल है बीता हुआ और ये है बीता हुआ परसों, ये तीर भी बनाने की ज़रूरत नहीं। परसों क्या था? शनिवार था, शनि लिख दिए। तो आने वाला परसों, तो ये नहीं कि आने वाला परसों ये कल और ये परसों, ये वाला नहीं, ये गलती बार बार होती है कुछ छात्रों से, इसलिए मैं बार बार बता रहा हूं। ये नहीं कि शनिवार पहुंच गए तो बीता हुआ परसों का मतलब ये कल और ये परसों, इसका दिन बता दीजिए, रविवार सोमवार आंसर बता दीजिए तो गलत हो जाएगा। तो तो के बाद आने वाला परसों, तो आने वाला परसों इधर आएगा, ये आने वाला कल और ये आने वाला परसों, यही दिन पूछा जा रहा है क्या होगा, तो अब टिक मार दिया करिए। तो यहां से हमें दाएं जाना है तो हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे। शनिवार है तो आगे क्या आएगा, रविवार, सोमवार, मंगलवार और यहां पर आएगा बुधवार, जो लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट जिसमें बुधवार लिखा रहेगा उस विकल्प को टिक करके आप एक नंबर, जो भी नंबर होगा आप प्राप्त कर लेंगे। आंसर हो गया बुधवार डी। एक और प्रश्न देखते हैं हम लोग, तुरंत बिना सोचे समझे ऐसे प्रश्नों में आपको सबसे पहले आज का लोगो बना लेना है। अब उसके बाद आपको क्या करना है, तो इसके बाद आपको देखना है कि प्रश्न में क्या लिखा हुआ है। तो प्रश्न में लिखा हुआ है कि कल से पहले का दिन शुक्रवार, यहां पर ध्यान दीजिएगा था पे, लास्ट वाले शब्द को ज्यादा ध्यान दीजिएगा, यानी कि आपको पता चल जाए किधर जाना है। कल से पहले का दिन क्या था, शुक्रवार था। तो कल के बाद का दिन, कल के बाद तो आप फिर वापस यहां आज पे आ जाया करिए, तो कल के बाद का दिन बताइए, तो ये कल के बाद का दिन ये वाला बताना है। तो शुक्रवार है तो दाएं जाएंगे तो प्लस करेंगे, शनिवार, रविवार, सोमवार, यहां पर आ जाएगा मंगलवार। तो हमारा आंसर हो जाएगा मंगलवार, जो कि विकल्प सी में है। आंसर हो गया सी। एक और प्रश्न देखते हैं। प्रश्नों की कमी नहीं है, इतने प्रश्न आपको कराए जाएंगे ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन रह ही ना पाए। तुरंत आज बना लेंगे कोई भी प्रश्न हो। यदि आगामी लिखी दिया आगामी तो आपको सोचना नहीं, आगामी कल लिखना नहीं है यहाँ पे, आगामी कल लिखने की कोई जरूरत नहीं, आगामी कल बस बना दीजिए। आगामी कल के तीन दिनों के बाद, देखिए के बाद आ गया तो यहाँ पे ध्यान देना है, आगा यहां से देखिए आगामी कल, तो ये हो गया, लिख देना समझाने के लिए, लिखने की वजह से जरूरत नहीं, आगामी कल ये हो गया, आगामी कल आने वाला कल कि तीन दिनों के बाद का है, तो एक दो तीन, तो बस ये तीन नहीं, तीन दिनों के बाद आगामी कल और उसके एक दो तीन दिनों के बाद, यानी एक और एक्स्ट्रा बढ़ा देना है। यही चीज सीखना है। क्या है ये, शुक्रवार है, तो गत, गत का मतलब रट लीजिए, अभी दिमाग में बैठा लीजिए, गत का मतलब होता है बीता हुआ, रटे रहिए, गत मतलब होता है बीता हुआ। गत कल के तीन दिन पहले कौन सा दिन था, वैसे था से भी आपको क्लियर हो जाएगा कि पीछे ही जाना है, और गत का मतलब होता है पीछे बीत गया जो, तो यहां से हमेशा आज पे आ जाना है। गत कल, तो ये गत कल हो गया कि तीन दिन पहले, तो बताया ही जा रहा है कि के बाद में ही केवल एक्स्ट्रा जोड़ना है। अब इसमें तीन दिन कर दो, बस तीन ही दिन, तो पहले तो ये गत कल हो गया, लिख दें समझाने के लिए गत कल, तो ये गत कल हो गया। और गत कल के तीन दिन पहले, तो एक दो और ये तीन दिन, तो अब इसमें एक्स्ट्रा ऐसे मत जोड़ दीजिएगा, क्योंकि पहले वाले में माइनस, पीछे जाने वाले में नहीं करना, केवल के बाद लिखा है तब आपको एक्स्ट्रा एक करना है, वो भी इधर वाले में। तो अब यहां से आपको किधर जाना है, बाएं साइड में। तो बाएं साइड में जाने का मतलब हम लोग करते हैं माइनस, यानी कि दिन घटते जाएंगे। शुक्रवार ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि उल्टा दिन गिनने में हो सकता है आप कहीं गड़बड़ कर जाएंगे तो आंसर गलत आ जाएगा। तो शुक्रवार है तो शुक्रवार से पहले बृहस्पतिवार, बुधवार, मंगलवार, सोमवार, रविवार, शनिवार, शुक्रवार, बृहस्पतिवार, बुधवार, यानी यहां पर आ रहा है बुधवार। अगर हमने सही पढ़ा होगा तो हमारा आंसर हो जाता है विकल्प डी, आंसर है डी। देखिए अगला प्रश्न फिर से हम लोग आज बना लेते हैं बिना सोचे समझे। आने वाले लिखी दिया है तो क्या सोचना है, आने वाले दो दिनों के बाद, देखिए दो दिनों के बाद वाला झंझट यहां पर भी है। आने वाले दो दिन, एक दिन और दो दिन, और दो दिनों के बाद, तो यही ट्रिक के माध्यम से एक्स्ट्रा हमने बढ़ा दिया, क्या था, शुक्रवार आता है। तो बीते कल कंफर्म कर दिया, बीता हुआ कल के दो दिन पूर्व, तो एक दिन बीता हुआ कल ये है, कल के दो दिन पूर्व, तो एक दिन और दो दिन। अब इसमें एक्स्ट्रा नहीं बढ़ाना, मैं बार बार बता रहा हूं। दो दिन पूर्व सप्ताह का कौन सा दिन था, यानी यही वाला दिन पूछा जा रहा है। फिर पीछे जाना है, माइनस में करेंगे हम लोग शुक्रवार, तो बृहस्पतिवार, बुधवार, मंगलवार, सोमवार, रविवार और शनिवार, यानी हमारा आंसर हो जाता है विकल्प ए, शनिवार। एक और प्रश्न देखते हैं, प्रश्नों की कमी नहीं है। यदि कल से पहले का दिन बृहस्पतिवार था, था का मतलब हमें इधर जाना है, कल से पहले का दिन क्या था, बृहस्पतिवार था, तो सोमवार कब आएगा, तो यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं, सोमवार कब आएगा आगे बढ़ के देख लेते हैं। बृहस्पतिवार है, आएगा लिखा है, यानी कि आज के बाद इधर बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार और सोमवार, यानी यहां पर आएगा सोमवार। प्लस में करेंगे क्योंकि दाएं जा रहा है, तो कब आ रहा है ये, ये आज का प्रतीक है ही, तो विकल्प के हिसाब से देखिए कल के बाद का दिन, तो ये कल है और ये कल के बाद का दिन, तो हमारा आंसर हो जाता है विकल्प बी।
अब देखिए इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन आपका हो सकता है प्रश्न, तो वो भी मैं बता दूं। के और से की अवधारणा क्या होती है? के का मतलब होता है कामचोर, रटने के लिए मैं बता रहा हूं, सिर्फ होता नहीं है। के का मतलब कामचोर, जहां पर के लिखा रहेगा तो उस मूल अंक को, अक्षर को किसी प्रश्न में उसको हम लोग छोड़कर गिनते हैं। और से का मतलब सेवक, तो सेवक को हमेशा अपने साथ लेकर चलना चाहिए, तो उसको हम लोग लेकर गिनते हैं, उसको भी गिन लेते हैं। यानी कुल मिला के अगर ट्रिक के माध्यम से देखा जाए तो जब भी से आए तो चूंकि उस मूल अक्षर को छोड़कर गिनते हैं तो चार है तो उस मूल अक्षर को छोड़ के गिनेंगे तीन, अगर तीन है तो उस मूल अक्षर को छोड़ के गिनेंगे दो होगा। यानी कुल मिला के इतना रटे रहेगा कि जहां से लिखा रहेगा उस समय आप जो भी आंसर लाते रहेंगे उसमें आप माइनस एक कर दीजिएगा। रटने के लिए फिर से ट्रिक बता रहा हूं, सेवक को हमेशा एक रुपया कम देना चाहिए, वैसे नहीं देना चाहिए, फिर भी मैं ट्रिक बता रहा हूं, सेवक को एक रुपया कम देना चाहिए। सौ रुपया मांगे तो निन्यानवे रुपया दीजिए। यानी जब भी से आए तो आपको माइनस एक करना है। क्यों करना है, आगे आने वाले वीडियो में धीरे धीरे कैलेंडर जब पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाए क्यों मैं ऐसा बता रहा हूं। यदि कल, फिर से आज बना लेते हैं, कल रविवार था, था का मतलब इधर कल क्या था, रविवार, पूरा ही लिख लेते हैं, रविवार था। तो कल से दस दिन के बाद सप्ताह का कौन सा दिन होगा, होगा लिखा है तो अब ये वाला कल इधर आएगा, तो कल से, कल से इस दिन से, यानी रविवार है तो यहां पर क्या होगा, सोमवार होगा, यही कल है तो कल ये क्या होगा यहां पे, तो यहां पे हो जाएगा, यहां पे रविवार है तो आगे बढ़ गए तो यहां पे आ गया हमें मंगलवार। तो यही कर रहा है कल से, कल से का मतलब इसी दिन से दस दिन के बाद, वैसे दस है तो दस में सात से भाग देंगे, सात में सात शेषफल आएगा तीन, लेकिन ये विधि मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, इसका मैंने अभी बैकग्राउंड नहीं बनाया तो मैं आपको डायरेक्ट बता दे रहा हूं। कह रहा है कि दस दिन के बाद, यानी कि अगर मैं बनाऊं छोटा छोटा एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ऐसे, लेकिन ये कह रहा कल से, यानी ये कल को एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ये कल से ही एक स्टार्ट कर दे रहा है। कल से, कल लिखा है कल से दस दिन के बाद, के बाद वाला झंझट यहां भी है, के बाद, दस दिन के बाद का मतलब प्लस एक इसमें और करेंगे, यानी कि ग्यारहवां दिन हमें बताना है, ये वाला दिन ग्यारहवां दिन बताना है, क्योंकि लिखा है के बाद दस दिन के बाद यानी ग्यारहवां दिन, लेकिन इसमें कल से कह दिया, यानी कल को ही एक तारीख जोड़ रहा है, एक तारीख से ही कल यानी मंगलवार से ही जोड़ रहा है। तो मंगलवार एक तारीख को है, अगर मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, यहां पर आ जाएगा शुक्रवार। अगर हम लोग के बाद पर ध्यान नहीं देंगे तो हमारा आंसर गलत हो जाएगा। डायरेक्ट इसको लगाना है तो देखिए ट्रिक के माध्यम से ऐसे ही है, ऐसा प्रश्न जब भी, भी आए आपको ज्यादा कुछ करना नहीं इतना। देखिए कह रहा है कि कल, कल से, जो ही कहे कल से या से लिखा रहे तो कह रहा है दस दिन के बाद, दस दिन के बाद का मतलब ग्यारहवां दिन पूछ रहा है, ग्यारहवां दिन कौन सा होगा? तो ग्यारह में सात से भाग देंगे, सात इक्कीस सात, आठ नौ दस ग्यारह, यानी शेषफल कितना बचेगा? चार। चार शेषफल बचेगा। तो मंगलवार में चार दिन मत जोड़िए, क्योंकि मैंने बताया था स मतलब सेवक, सेवक जो ही रहते सेवक एक रुपया कम देना चाहिए, तो चार है तो इसमें से एक निकाल लीजिए, हो जाएगा तीन। अब तीन करेंगे तभी आपका आंसर सही आएगा, नहीं तो हमेशा आंसर गलत आएगा। मंगलवार है तो मंगलवार में तीन दिन जोड़ेंगे, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार आपका आंसर आ जाएगा। आगे चल के जब हम लोग माह में दिन ज्ञात करना वाले प्रश्न बताएंगे तो उसमें ये फंडा आपका जाकर क्लियर हो जाएगा। देखिए आंसर है बी शुक्रवार। और ये उत्तर प्रदेश पुलिस फायरमैन, घुड़सवार और जेल वार्डर वाली परीक्षा जो हुई थी उसमें पूछा जा चुका है। एक और प्रश्न इसी तरीके से है ताकि आप बातें अच्छी तरह से समझ पाए। आज बना लिए, यदि परसों सोमवार है, कल परसों ये क्या है, सोमवार है, तो आज से, ये आज है तो पहले आज का दिन पता कर ले, पीछे जाने में माइनस करते हैं, तो सोमवार है तो यहां पे रविवार और यहां पर हो जाएगा शनिवार, तो यहां पे शनिवार है, तो आज से, से कह रहा है तो हमेशा याद रखिएगा, अब इसका कोई मतलब नहीं है। आज से पंद्रह दिन बाद, आज से पंद्रह दिन बाद का मतलब देखिए के बाद यहां भी लिखा है दिन बाद, यानी पंद्रह एक, यानी क्या पूछना चाह रहा है, सोलहवें दिन, सोलहवां दिन आपसे पूछना चाह रहा है, तो सात से इसमें भाग देंगे, सात दूना के चौदह और शेषफल बच गया दो, तो शेषफल दो बच गया, तो शनिवार में हमें दो दिन जोड़ना चाहिए। लेकिन चूंकि यहां पर आज से कह रहा है, यानी उस गणना में एक शामिल है, से कैसे है आगे आपको पता चलेगा। तो आप बस इतना याद रखिए, जो ही से लिखा रहेगा तो आपको दो में से एक निकाल देना है, और दो में से एक निकाल देंगे तो एक बचेगा, तो आप शनिवार में से एक ही दिन जोड़िए, यानी शनिवार है तो रविवार, या इस तरीके से भी देखिए डायरेक्ट शनिवार आया था आज का दिन, और उसके बाद पूछ रहा था पंद्रह दिन के बाद यानी सोलहवां दिन। देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलहवां दिन आपको बताना है ये कौन सा है। तो ये कह रहा आज से ही, यानी आज से का मतलब आज को ही एक तारीख ये है, एक तारीख को है, आज से ही स्टार्ट कर देना है गिनना, एक और दो और ऐसे करते हुए सोलह पर जाना है। तो शनिवार को एक तारीख है, उसके एक पहला दिन है, तो दो, दो को हो जाएगा रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, और ये रविवार हमारा आंसर फिर से आ जाएगा। ये प्रश्न आपको तब क्लियर होगा जब आप माह में दिन ज्ञात करने वाले और सात से जो भाग देकर शेषफल के हिसाब से हम लोग आंसर लाते हैं उस वाले वीडियो को जब आप देखेंगे तब क्लियर हो पाएगा। अब देखिए इसके बाद इतने प्रश्नों को सॉल्व करने के बाद हम लोग देखेंगे प्रैक्टिस क्योंकि कोई भी प्रश्न लगाइए उसके बाद जब तक उसका प्रैक्टिस ना करिए खुद से तब तक नहीं पता चलता है कि आपने कितना सीखा और कितना पच गया है। तो प्रैक्टिस, क्योंकि पेड वीडियो में हम प्रैक्टिस भी लाएंगे ताकि आपको अपनी जानकारी का पूरा उसका दोहन कर सकें। तो देखिए इसमें इतने ढेर सारे प्रश्न हैं, ये सारे प्रश्न आपको पीडीएफ के रूप में भी मिलेंगे और सबका मैं सोल्यूशन वाला वीडियो भी फिर से बनाऊंगा अगले पार्ट में, और पेड जो जो लोग कोर्स लिए उन्हें मैं उपलब्ध कराऊंगा। और आप केवल उन्हीं भी उसी प्रश्न को देखिएगा जिसको आप खुद से, इसमें उत्तर भी है प्रश्न भी है, तो सारे प्रश्नों को हल करिएगा। जिस प्रश्न में आपको दिक्कत हो केवल वीडियो भगाकर केवल वही वाला देखिएगा, फालतू वीडियो देख देखकर अपना समय नुकसान करने की कोई जरूरत नहीं है। आप अपना समय बचाइए, अमूल्य समय है आपका। और देखिए पेड कोर्स के बारे में यहाँ पर हमने जानकारी लिखा है। कोर्स का हमने नाम रखा है यूपीपी 2022, यूपीपी 2022। कोर्स की अवधि केवल, भाषा केवल हिंदी होगी। तीन माह से ज्यादा का कोर्स होगा, तीन माह से ज्यादा का कोर्स हो सकता है, मैंने अंदाजन लिख दिया है क्योंकि पहली बार पेड कोर्स दे रहा हूं। और कोर्स का समय जो होगा लगभग 100 घंटे से ज्यादा ही होगा, कम नहीं होगा। और सोमवार से शनिवार तक आपको वीडियो के लिंक मिलेंगे, पेड वीडियो के लिंक मिलेंगे जो लोग जिसको आप कई बार देख पाएंगे। और कोर्स का टीचर मैं खुद हूं। कोर्स का तरीका आपके व्हाट्सएप पर प्रतिदिन निश्चित समय पर पेड ऑफलाइन यूट्यूब वीडियो का लिंक भेजकर जिसे आप बाद में कई बार देख पाएंगे। अब तक हमसे जुड़ने वाले 50, यानी कि हमारे कोचिंग जो संस्थान है दलक्ष एकेडमी के, के नाम से, उससे 50 से ज्यादा यूपी पुलिस में सफल हो चुके हैं छात्र। दो व्हाट्सएप द्वारा अपनी समस्या का समाधान भी आप पा सकेंगे। चैप्टर वाइज टेस्ट होगा, मॉक टेस्ट जिसको कह सकते हैं। सभी क्लास के नोट्स पीडीएफ भी आपको दिए जाएंगे। संपूर्ण कोर्स का शुल्क देखिए 1000 है। मेन जो चीज आप लोग जानना चाहते हैं, पूरे क्लास पूरे कोर्स का शुल्क 1000 है। और शुरुआत में जब आप कोर्स ज्वाइन करेंगे तो आपको पांच सौ रुपए देना पड़ेगा। और एक महीने के बाद जब अगर आप संतुष्ट रहेंगे मेरे कोर्स से तो एक महीने बाद आप फिर से पांच सौ रुपया देंगे और आपका पूरा कोर्स कंप्लीट आगे कराया जाएगा। जब तक परीक्षा ना होगा तब तक हम लोग इससे जुड़े रहेंगे आपके कोर्स पूरा होने तक। और द्वितीय किस्त लिखा है पांच सौ रुपया एक माह का कोर्स के बाद संतुष्ट होने पर। अगर आपको कोर्स लेना है तो देखिए यूपीपी 2022 लिखकर इस व्हाट्सएप नंबर पे, क्या व्हाट्सएप नंबर है मैं यहाँ पे भी लिख दे रहा हूं, यहाँ पर है आठ सौ बयालीस चौहत्तर चार सौ एक पे लिख दीजिएगा यूपीपी 2022 लिख के आप व्हाट्सएप कर देंगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आपको कोर्स चाहिए। खैर दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर आप यूपी पुलिस की तैयारी करते हैं। धन्यवाद दोस्तों।